नमस्कार सर, मेरा नाम राजू है। आज मैं बात करूंगा एक्सिस मिड कैप के बारे में, जिस फंड में हम सब लोगों ने तेरह हज़ार आठ सौ चौंतीस करोड़ रुपया सब लोगों ने लगाया है। इस फंड का ये एयूएम है, asset under management Axis mid cap में तेरह हज़ार आठ सौ चौंतीस करोड़ रुपया है। जबकि इस फंड में किसी ने एक बार बारह लाख रुपया इन्वेस्ट किया था, बारह लाख का प्लॉट फ्लैट ना खरीद के एक्सिस मिड कैप में इन्वेस्ट किया था बारह लाख रुपया, तो उस पैसे का वैल्यू दस साल के बाद है अठहत्तर लाख चौरानवे हजार रुपया। इस मिड कैप कैटेगरी फंड का डिटेल अगर चेक करें तो इस फंड का डिटेल इस तरह से है कि ये फंड दो हज़ार सात से शुरू हुआ था और जब से शुरू हुआ था इस फंड ने चौदह परसेंट का रिटर्न डिलीवर किया है। जबकि इस फंड का एक्सपेंस जो है, एक्सपेंस मतलब फंड मैनेजमेंट का चार्ज, ब्रोकर का चार्ज, डिस्ट्रीब्यूटर का चार्ज, या फिर जो कॉल सेंटर चलता है, जो एडवर्टाइज करते हैं, सब मिला के, सारे चार्ज को मिला के ये एक्सपेंस है वन पॉइंट एट टू परसेंट। इसको और अच्छे से समझें तो सिंस इंसेप्शन यहाँ पे रिटर्न चौदह परसेंट का दिखा रहा है। इसका एक्चुअल मतलब है कि ये चौदह परसेंट नहीं था, इसमें वन पॉइंट एट काट के आपको ये चौदह दिखा रहा है। इसको फाइन वे में चेक करेंगे तो पता चलेगा ये पंद्रह दशमलव एक परसेंट का रिटर्न देता, लेकिन बॉम्बे में वन पॉइंट एट परसेंट का एक्सपेंस रेशियो, एक्सपेंस चार्ज पहले ही काट लिया, तो वो काट के आपको चौदह परसेंट का रिटर्न यहाँ पे दिखा रहा है। यानी कि कोई अगर बीस परसेंट का रिटर्न दिखा रहा है आपको, तो वहां पर से डेढ़ से दो परसेंट का एक्सपेंस काट के ही वो आपको दिखा रहा है। यदि कोई बारह परसेंट का दिखा रहा है तो वो डेढ़ से दो परसेंट एक्सपेंस काट के ही वो बारह परसेंट आपको दिखा रहा है। आपके पैसे से कोई अलग से mutual fund में कोई चार्ज नहीं लेते हैं। जो भी mutual fund का खर्चा है सारा एक्सपेंस इसी वन पॉइंट एट टू परसेंट से करना है। अब हम इसके performance का बात करें तो पिछले एक साल में इस फंड ने बासठ परसेंट का रिटर्न दिया है, जबकि तीन साल में अठारह परसेंट का रिटर्न दिया है और पिछले पांच साल में सोलह परसेंट का रिटर्न दिया है। तो इसको ठीक से समझते हैं कि एक साल में बासठ कैसे, तीन साल में अठारह परसेंट कैसे। इसको समझने के लिए हम बोर्ड पे आते हैं। एक साल में ये बासठ परसेंट दिखा रहे हैं, तीन साल में ये अठारह परसेंट दिखा रहे हैं, दो साल का कोई बात ही नहीं है। तो इसको समझिए कि तीन साल का मतलब है कि पीछे तीन साल में अठारह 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 परसेंट का एवरेज रिटर्न दिया, तो तीन साल में अठारह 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 का रिटर्न दिया। यानी कि कोई व्यक्ति एक साल पहले एक सौ रुपया लगाया होगा तो अठारह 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 चौवन, एक सौ चौवन रुपया उसका बन गया होगा। पर कहीं भी दो साल के रिटर्न का बात नहीं करते हैं, दो साल में कितना रिटर्न दिया ये बात नहीं करते हैं। तो पिछले तीन साल में अठारह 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 परसेंट का रिटर्न दे दिया, तो जब मान लो सौ रुपया इन्वेस्ट किया था अठारह परसेंट का रिटर्न दिया मान लेते हैं। दूसरे साल यदि मार्केट गिर जाए और माइनस छब्बीस परसेंट का रिटर्न हुआ हो, तो जो एक सौ अठारह रुपया यहां बना था उसमें माइनस छब्बीस करेंगे तो नाइन्टी टू रुपीज बच गया। मतलब जो सौ रुपया आपने लगाया था, एक साल तो अच्छा रिटर्न दिया, अगले साल मार्केट क्रैश कर गया, तो क्रैश करने के बाद ये पैसा बचा नाइन्टी टू रुपीज। अब तीसरे साल ये कह रहे हैं कि बासठ परसेंट का रिटर्न हो गया, तो इस नाइन्टी टू रुपीज पे बासठ परसेंट चला। मैं समझाने के लिए यहाँ सिंपल इंटरेस्ट ले रहा हूँ, कंपाउंडिंग इंटरेस्ट को यहाँ पे मैं नहीं लगा रहा हूँ। तो नाइन्टी टू रुपीज जो बचा, यहाँ पे पिछले एक साल में बासठ परसेंट का रिटर्न दिया, तो बासठ रुपीज जोड़ दूंगा तो आ गया एक सौ चौवन रुपया फिर से। यानी कि जो एवरेज रिटर्न आप देखेंगे अठारह अठारह अठारह, जबकि ऐसा एक्चुअल में नहीं है। जस्ट पिछले एक साल में बासठ परसेंट रिटर्न कैसे हुआ, तो यहां से आप देख लिए बासठ कैसे आया। बीच में दूसरे साल में कोरोना काल में मार्केट डाउन हुआ था, तो वो क्या डाउन हुआ था, कितना डाउन हुआ था, ये आपको यहाँ पे कैलकुलेशन इस तरह से पता चल गया। ठीक उसी तरह जब पांच साल का बात करते हैं कि पांच साल में सोलह परसेंट का रिटर्न दिया, तो एवरेज मतलब है सोलह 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 परसेंट का रिटर्न दिया। लेकिन आपको बैक ट्रेस करना है तो इसी तरह से कैलकुलेशन करना पड़ेगा। अब बात करते हैं इसके पोर्टफोलियो का। तो इस फंड के फंड मैनेजर ने टोटल स्टॉक जो लिया है एक्सिस मिड कैप में छियासठ कंपनी को फंड मैनेजर ने यहाँ पे एक्वायर करके रखा है। यानी कि अगर हमारे पैसे को डूबना होगा तो छियासठ कंपनी को दिवालिया होना पड़ेगा। ऐसा पॉसिबल नहीं है कि छियासठ कंपनी एक साथ दिवालिया हो जाए। ऊपर नीचे हो सकता है दस परसेंट, पंद्रह परसेंट, बीस परसेंट, तीस परसेंट ऊपर नीचे इसके प्राइस में हो सकता है, पर वो दिवालिया नहीं हो सकता है। तो ये डरना नहीं है कि आपका पैसा कहीं चला जाएगा। यानी कि यहाँ पे आपने अगर पांच लाख रुपया लगाया है तो पांच लाख रुपया एक टोकरी के अंडे में नहीं है, आपका ये पांच लाख रुपया अलग अलग छियासठ टोकरी में एक एक अंडा रखा हुआ है। यानी एक टोकरी गिर जाए तो एक ही अंडा फूटेगा। मतलब मैं आपको ये समझाना चाहता हूं कि यहाँ पे रिस्क आपका डाइवर्सिफाइड है, आप रिस्क पे बिल्कुल नहीं है क्योंकि आपका पैसा अलग अलग जगह पे इन्वेस्टेड है। अब इसके अंदर एग्जैक्ट पोर्टफोलियो को चेक करते हैं तो इस तरह से पोर्टफोलियो है कि सबसे जो लार्ज कंपनी है, बड़ा कंपनी है, जिसका मार्केट में मार्केट कैप सबसे ज्यादा है, वैसे गेंट कंपनी में तीन परसेंट का होल्डिंग इस फंड ने किया है, जबकि लार्ज कैप में अठारह परसेंट का होल्डिंग है, मिड कैप में चौहत्तर परसेंट का होल्डिंग है, स्मॉल कैप कंपनी में थ्री परसेंट का होल्डिंग है। इन सबको जोड़ेंगे तो लगभग हंड्रेड परसेंट आपका पोर्टफोलियो का पैसा इस तरह से डिस्ट्रीब्यूटेड है। आपको mutual fund के बारे में कोई और सवाल जवाब है तो आप मुझे व्हाट्सएप करके पूछ सकते हैं। मैं एक mutual fund मेंटर हूं, मुझसे जुड़कर mutual fund में इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो आप मुझे व्हाट्सएप कर सकते हैं इस नंबर पे। मैं जो एडवाइस करता हूं और जो मैं ऐप प्रोवाइड करता हूं, इन दोनों का लाइफ टाइम कोई चार्जेज नहीं है। वीडियो अच्छा लगे तो आप अपने व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी में इसे जरूर शेयर करें। Thank you so much. तो लोग मुझे यूट्यूब और फेसबुक पे देख रहे हैं, ऑनलाइन लिंक में जाके mutual fund का अकाउंट ओपन करने के बाद आप मुझसे पूछ सकते हैं कि आपको एक हज़ार पाँच सौ से कहां शुरुआत करना चाहिए। मैं एक mutual fund डिस्ट्रीब्यूटर हूं, एक बार लिंक ओपन होने के बाद आप मुझसे सारे क्वेरी सॉल्व करा सकते हैं। आपका पहले से mutual fund चल रहा है तो वो भी आप मुझे स्क्रीनशॉट करके व्हाट्सएप कर सकते हैं और सारे अलग अलग पोर्टफोलियो को एक जगह एक ऐप पे आप व्यू कर सकते हैं। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you so much.